आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो उसे Crop करो और तुरंत Video Solution पाओ Download Now Hello, Welcome to Download ताज इस Question हमचे पूछा गया है कि Which can be used for carrying out nuclear reaction तो हमें बताना है इनमें से कौन सा nuclear reaction करने के लिए यूज किया जा सकता है ठीक है, तो nuclear reaction हमारी किस-किस टाइप क्यों होती है nuclear reaction हमारी दो टाइप क्यों होती है एक हमारी होती है fusion ठीक है, तो इसमें हमारा क्या होता है इसमें हमारे small-small element होता है वो एक दूसरी का fuse करके हमारा bigger element देते हैं जैसे कि हमारा hydrogen कंबाइन करके हमें helium देता है तो वो हमारी nuclear reaction होती है और दूसरी होती है हमारी fusion ठीक है तो fusion reaction में क्या होता है हमारे बड़े element है वो उसमें हम neutron का attack कराते हैं और हमें smaller element मिलता है जैसे कि हमारा uranium uranium 235 है ठीक है इसमें हम neutron का attack कराते हैं ठीक है neutron देते हैं तो हमें यहां पर क्या मिलता है तो हमें uranium 236 मिलता है और यह हमारा जो है split हो जाता है हमारे smaller 92 क्रिप्टोनियम में और प्लस 141 बीए में ठीक है तो यह हमारी fusion होती है nuclear field reaction होती है तो यहां पर हम देखें तो हमारे सभी के सभी हमारे बड़े elements हैं तो इसमें हमारी mostly field reaction हो रही होगी fusion तो नहीं हो सकती ठीक है क्योंकि वह smaller में होती है तो यहां पर हमारी nuclear field reaction होती है वह हमारी uranium 235 में होती है और एक हमारे plutonium 239 में होती है तो इन दोनों में हो पाती है ठीक है और अगर इनको बाकी सबको कराना होता है तो यहां फिर इनको हम uranium 235 में बनाते हैं यहां फिर plutonium 239 में convert करते हैं तो इन में तो नहीं होती ठीक है तो इन बाकी किसी में होती तो option 4 में ही सभी हमारी nuclear reaction हो पाती है 10 मिलियन से जादा स्टुडेंट्स कभर होसा आज जी डाउनलोट करें डाउटने टाप या वाच्छाप कीजिए अपने डाउट्स 84444 पर